नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, क्या चीन भारत के खिलाफ कोई एयर स्ट्राइक करने की साजिश रच रहा है? क्योंकि तैयारियां तो कुछ ऐसी ही चल रही है, भारत से लगती हुई सीमा के करीब जितने भी चाइनीज़ एयरबेसेस हैं वहां पर लड़ाकू विमानों की जो तैनाती थी उसे दुगना कर दिया गया है, यानी कि जितने पहले तैनात से उनसे तुरंत दुगना कर दिया गया है। और इससे भारत और चीन के बीच जो सीमा विवाद है वो और ज़्यादा गहरा गया है, क्योंकि दोनों देशों के बीच मेजर जनरल तक की बातचीत हो चुकी है, लेकिन कोई भी सोल्यूशन निकल नहीं रहा है। और खास करके पेंगोंग लेक वाला जो इलाका है वो भारत के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक एडवांटेज का इलाका है और चीन हमेशा से उसे हथियाने की कोशिशों में रहा है और वहाँ पर चीन ने विवाद और ज़्यादा बढ़ा दिया है और उसे सुलझाने के लिए तैयार वो नहीं दिख रहा। ऐसे में लड़ाकू विमानों की तैनाती दुगना कर देना ये अपने आप में आश्चर्यजनक है कि चीन आखिर करना क्या चाहता है। मैं सब कुछ आपको डिटेल से बनाऊंगा, मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, अमेरिका की जो एयरफोर्स है उसने एक इंस्टीट्यूट बनाया हुआ है जिसका नाम है चाइनीज़ एयर स्पेस स्टडी इंस्टीट्यूट। ये काम करता है चाइना का जो एयर स्पेस है, यानी कि चीनी जो वायुसेना की गतिविधियां, उनके जो लड़ाकू विमानों की उड़ने का पैटर्न्स, उन्हें एक तरीके से ये स्टडी करता है। तो उसने एक चीज़ नोट की है कि जुलाई 28 को चाइना ने अचानक से अपने जो एयरक्राफ्ट थे भारत की सीमा पर उन्हें दुगने कर दिए। जी हाँ, उनकी संख्या बढ़ाकर 36 कर दी गई है। जी हाँ, और इसमें बताया जा रहा है कि करीबन 24 रशियन डिजाइन जे इलेवन है और जे सिक्सटीन है। इसके अलावा आठ जे एट फाइटर हैं और दो Y eight G transport aircraft भी हैं, यानी कि और भी ज़्यादा वहाँ पर सैन्य सामान लाने की तैयारी, क्योंकि इसमें एयरक्राफ्ट ऐसे तैनात किए गए हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा भारी से भारी सामान एक तरीके से डिप्लॉय कर सकते हैं भारत से लगी हुई सीमा पर। इसके अलावा इसमें दो K G five hundred airborne early warning system है, यानी कि भारत की जासूसी करने की भी तैयारी है। इसके अलावा दो एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर है और इसमें एक C H four strike drone भी इसमें तैनात किया गया है। यानी कि चीन की तैयारी इस हिसाब से लग रही है कि किसी देश पर अटैक की तैयारी हो रही है यहाँ पर। और ये तैनात किए गए हैं जो शिनजियांग प्रांत है चाइना का, उसमें एक होटान एयरबेस पड़ता है उनका, यानी कि भारत से लगी हुई सीमा के पास चीन का सबसे बड़ा एयरबेस है। चीन के पास दो ही एयरबेस है भारत की सीमा पर लगते हुए, करीबन एक तो पड़ता है तिब्बत वाले एरिया में, दूसरा पड़ता है शिनजियांग में होटान के नाम से, लेकिन होटान इनमें सबसे बड़ा है। अगर एयरबेस की बात करें तो भारत के एयरबेस भारी पड़ते हैं चाइना पर, क्योंकि भारत के पास बहुत सारे एयरबेस हैं, चाइना के पास मात्र दो ही है। लेकिन शिनजियांग के पास जिस हिसाब से मिलिटराइजेशन कर रहा है चाइना, वो अपने आप में आश्चर्यजनक माना जा रहा है। क्या चाइना कोई एक स्ट्राइक करना चाहता है भारत पर? तो फिलहाल बहुत से ज़्यादा एक्सपर्ट हैं वो ये मानकर चल रहे हैं कि जो भारत ने राफेल खरीदा है और उसकी तैनाती कर रहा है, इसके अलावा मिग ट्वेंटी नाइन की तैनाती कर रहा है एक तरीके से लेह लद्दाख के आसपास, उससे चीन पर एक प्रेशर क्रिएट हुआ है। तो उस प्रेशर को हटाने के लिए चाइना ने अपने एयरक्राफ्ट की तैनाती दुगनी कर दी है। हालांकि जो ज़्यादातर विशेषज्ञ ये भी आशंका जता रहे हैं कि भारत इसे हल्के में ना ले और अपनी तैयारियों को लगातार तेज़ी से बढ़ाते रहे, क्योंकि चाइना का कोई भरोसा नहीं है। हम सभी लोग ये मानकर चल रहे थे और बड़े-बड़े एक्सपर्ट भी कि चाइना कभी भारतीय सैनिकों के साथ हिंसा नहीं करेगा, लेकिन उसने गलवान घाटी जैसा जो इंसिडेंट हुआ था, उससे अब चीन पर कतई भी भरोसा नहीं किया जा सकता। और यही ज़्यादातर एक्सपर्ट भी कर रहे हैं और भारतीय सेना भी इसी हिसाब से अपनी तैयारियों में लगी हुई है। भारतीय सीमा तेज़ी से लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर्स को तैनात कर रही है और अब तो चिनूक हेलीकॉप्टर और अपाचे हेलीकॉप्टर रात में भी ऑपरेशंस कर रहे हैं, यानी कि उड़ान भर रहे हैं, जो अपने आप में भारत की तैयारी को दर्शाता है। तो फ़िलहाल तो इस वीडियो में इतना ही। जैसे मुझे इस मामले पर और अपडेट मिलेगी मैं आपको देता रहूँगा। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you watching video.